हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे फिजिक्स सब्जेक्ट के साथ, जो हमारे विज्ञान का ही एक हिस्सा है, और हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर 12 ध्वनि को। चूंकि नाम से ही क्लियर है कि यहां हम साउंड रिलेटेड चीजें पढ़ने वाले हैं। साउंड एक तरीके की एनर्जी है भाई, जो कि हमारे पास एयर के जरिए ट्रैवल होकर के अभी तो आ रही है। जो मैं बोल रहा हूं ये आपके जरिए एयर के जरिए ट्रैवल होकर के आ रही है, लेकिन इसका ट्रैवलिंग कैसे होता है, ये एयर में किस प्रकार से चलती है, क्या ये ठोस में भी चल सकती है या फिर क्या ये लिक्विड में भी चल सकता है क्या? अगर हम बात करते हैं कि भाई ठोस में चल सकती है तो किस प्रकार, लिक्विड में चल सकती है तो किस प्रकार, वायु में चल रही है तो किस प्रकार, इनकी चर्चा हम करना चाहते हैं। तो इस सेशन में हम देखेंगे सबसे फर्स्ट कि ध्वनि का उत्पादन कैसे होता है, मतलब साउंड कैसे जनरेट होता है, कैसे बनाते हैं हम साउंड, कैसे आता है ये साउंड, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। वैसे तो हमें बहुत कुछ पता है कि साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है भाई, है ना, शोर मचाते रहते हैं वो भी साउंड प्रोडक्शन का ही हिस्सा है। साथ ही साथ में हम किसी चीज को स्टक कर रहे होते हैं, बजा रहे होते हैं, वो भी साउंड प्रोडक्शन का हिस्सा है। बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हमने देखे, वो भी साउंड प्रोडक्शन का हिस्सा है। आखिर कैसे होता है, सब में ये अलग अलग क्यों है, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे ध्वनि का संचरण। तात्पर्य है कि ध्वनि एक जगह से दूसरी जगह चलेगी कैसे। जब ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाएंगे तो ले जाने के लिए, जैसा मैंने अभी डिस्कस किया था माध्यम की, वो माध्यम किस तरीके के होंगे, किसमें से किस प्रकार जाएगी, तो हमने पाया था कि भाई ध्वनि संचरण तरंगों के माध्यम से होती है, चाहे वो द्रव में चले, चाहे वो ठोस में चले, चाहे वो गैस में चले। तो ये तरंग आखिर क्या है भाई? तो तरंग दो तरीके के हम देखेंगे यहां पे, एक देखेंगे हम अनुदैर्ध्य तरंग को, एक देखेंगे अनुप्रस्थ तरंग को। थोड़ी देर के लिए मैं आपको एक सिंपल सी लाइन में बता दूं, एक कुछ इस तरीके की चाल देखेंगे जैसा कि सांप चलता है, और एक चाल देखेंगे जैसे वो केचुआ चलता है। ठीक है, तो मतलब इन दोनों को हम रिलेट करेंगे और हम समझेंगे कि आखिर ये कैसे होता है। बड़ा ही मजेदार सा टॉपिक है भाई, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा है, तो क्यों ना शुरू कर लिया जाए हमारा सबसे फर्स्ट ध्वनि का उत्पादन। चूंकि आप तो सोच ही रहे होंगे कि अब तक आपको जो सुन रहे हैं ये तो ध्वनि का ही उत्पादन हो रहा है भाई, मैं ये जो बोल रहा हूं मैं क्या कर रहा हूं, ध्वनि का उत्पादन ही तो कर रहा हूं।
लेकिन सेम टाइम पे यही चीज जब आपके कानों में आ रही है तो आपके स्पीकर से आ रही है भाई, मतलब वहां पर उत्पादन कौन कर रहा है? स्पीकर, ठीक है ना। तो हम ऐसा समझते हैं कि ध्वनि जो है ये एक प्रकार की ऊर्जा है। अगर ये ऊर्जा नहीं होती तो ये ट्रांसफरेबल नहीं होता ना, ट्रांसमिट कैसे कर पाते हम? ये जो कुछ भी अभी आप सुन पा रहे हैं ये ट्रांसमिटेड है, ठीक है ना। तो ये अगर ट्रांसमिट हो रही है मतलब ये एक एनर्जी का फॉर्म है जिसको मैंने रूपांतरित किया हुआ है, वो आपके जरिए इंटरनेट के माध्यम से पहुंचा और पहुंचने के बाद आपके पास फिर से वो स्पीकर्स ने सेम चीज जनरेट करी जो कि आपको सुनाई पड़ रही है। मतलब ये कन्वर्टेबल है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी से साउंड एनर्जी में आपके पास कन्वर्ट हो रही है और हमारे पास ये साउंड एनर्जी इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो रही है। मतलब एनर्जी है साउंड, ठीक है, लेकिन प्रोड्यूस कैसे होगी? तो साउंड एक तरीके का वाइब्रेशन है। आप बहुत अच्छे से इस बात को समझते हैं, जैसे आपने स्पीकर्स को देखा होगा जब वो बजता है तो ऐसा वाइब्रेट हो रहा होता है, उसके अंदर जो कपड़े जैसा लगा होता है वो वाइब्रेट हो रहा होता है। वो वाइब्रेशन आपको बता रहा है कि साउंड वो प्रोड्यूस करे, मतलब वो वाइब्रेशन है। सिर्फ यही नहीं, हमने ढोल, ड्रम, प्लेट, है ना, डाइनिंग टेबल पे बैठ के मैंने प्लेट भी खूब बजाई है, ठीक है ना। तो भाई प्लेट उसके ऊपर जैसे ही आप करते हैं वो क्या होता है, छन सा ऐसा आवाज आता है। तो होता है क्या भाई, इसके अंदर एक वाइब्रेशन आ रही है, कंपन आ रहा है, इसी को तो कहते हैं साउंड। इनफैक्ट इसी को कहते हैं production of sound. आपने ढोल में भी देखा है, ऐसा डम सा लगता है तो बहुत देर तक उसकी प्लेट ऐसे हिलती रहती है। और एक मजेदार सी चीज बताऊं, है ना, लगभग सभी ने आई थिंक खेला होगा इस तरीके से। कई बार को जब नया घर बन रहा होता है तो वो पिलर्स में जो ऐसे रॉड छूट जाते हैं, ऐसे पिलर में जब पिलर बनता है, छत पे अपना छत बन गया तो ऐसे रॉड छूट जाता है। फिर हम क्या करते हैं भाई, तो इस रॉड को ऐसा पकड़ के और छोड़ देते हैं। फिर ये रॉड क्या होने लगता है भाई, ऐसा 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 वाइब्रेट होने लगता है। उसी वाइब्रेशन की तो बात कर रहे हैं, उसमें आप सुनेंगे तो साउंड प्रोड्यूस होता है बहुत ही अच्छा सा। तो कुल मिलाकर के हम ये कहना चाहते हैं कि साउंड एक तरीके का क्या है, कंपन। कब प्रोड्यूस होगा भाई? जब आप किसी चीज के ऊपर किसी चीज से स्टक करेंगे, ठोकेंगे, पीटेंगे। कई बार को साउंड ऐसे खुरचने और घिसने से भी प्रोड्यूस होता है। किसी चीज को ऐसे मैं रगड़ूंगा साउंड आएगी, ठीक है। कोई चीज खुरची जाती है उससे भी साउंड आता है, तो ऐसे भी प्रोड्यूस हो सकता है। कुल मिलाकर के समझ में यह आता है कि जैसे भी आपने कंपन प्रोड्यूस किया आपको साउंड मिलेगा। जैसे गिटार का वायर, आप क्या कहते हो भाई, हल्का से कंपन दिया जाता है, बहुत देर तक वो वाइब्रेट हो रहा होता है, इसीलिए उसके वायर को पूरा टाइट कर देते हैं ट्विस्ट करके, ताकि वो पूरे वाइब्रेशन को कवर कर सके, ठीक है ना। तो सभी वाद्य यंत्र भी इसी पर बेस्ड है भाई।
ठीक, आइए जरा देखते हैं एक बार डेफिनेशन, फिर हम बात करते हैं और इसके बारे में। Sound जो है ये क्या है भाई, जब किसी वस्तु में कंपन होता है तब वह माध्यम के कणों में विक्षोभ उत्पन्न कर देता है, जिसके कारण Sound प्रोड्यूस होती है। या फिर हम ये कहते हैं कि कणों में जो विक्षोभ उत्पन्न होता है उसे ही Sound कहते हैं। मतलब जैसे ये ट्यूनिंग फ्रॉक है, ठीक है, ये हमारे लैब में मिल जाता है, ये वाई जैसा एक स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। इसके एक एंड पे हथौड़े से मैंने मारा, मारा तो देखिए वाइब्रेट होने शुरू हो गई। ये वाइब्रेशन क्या करता है भाई, तो जैसे कि आप एक पत्थर लीजिए और पानी के अंदर ऐसा डिप कर दीजिए, तो आप पाएंगे कि पानी में क्या उत्पन्न हो गया, विक्षोभ। विक्षोभ मतलब हलचल, ठीक है, पानी में हलचल उत्पन्न हो गया। वो हलचल क्या हो रहा है भाई, तो पानी वहां से हटी और ऐसे लहर बनाती हुई इस तरीके से आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो गई। वैसे ही यहां पर भी हो रहा है, यहां पर भी सेम हो रहा है, देखिए लहर बन रही है। आपने क्या किया, आपने ये किया कि वायुमंडल में जो कण थे, है ना, इनके अंदर विक्षोभ उत्पन्न किया। जैसे समझते हैं, अगर मान लेता हूं ऐसे ये बहुत सारे कण हैं हमारे पास, ऐसे बहुत सारे कण हैं जो इजीली अपनी जगह पे पड़े हुए हैं, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता आप क्या कर रहे हैं, कौन सा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, इनको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन सडनली सडनली आपने क्या काम किया, इसके ऊपर इधर कहीं से ले आकर के एक ट्यूनिंग फ्रॉक, इसको कैसे भी करके आपने छेड़ दिया, मतलब इसके ऊपर हथौड़ा मार दिया या फिर ऐसा स्टक किया, तो ये क्या करेगा भाई, ये एक पोजीशन इस ट्यूनिंग फ्रॉक की देखें तो एक पोजीशन तो इसकी हो जाएगी ऐसी, एक बार तो इधर जाएगा और एक बार इसकी कंडीशन रहेगी ऐसी। अब जब ये नीचे आएगा तो क्या करेगा, इन कणों से देखिए टकरा रहा है, जब इन कणों से टकरा के ऐसे वाइब्रेट होगा तो इस जो रेड कलर से यहाँ पे कण दिख रहा है, इस कण को क्या करेगा भाई, इस कण को हम नीचे की तरफ धकेल देगा। ये कण नीचे आ गए, नीचे आ गए, ये ग्रीन से जो दिख रहे हैं। अब इससे गए टकरा, ये टकराएगा इससे, ये इससे, ये इससे, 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 मतलब ये टकराव उत्पन्न होने लगा, ये विक्षोभ उत्पन्न हो गया, यहाँ पे खलबली मच गई, एक दूसरे से टकराने शुरू हो गए, तो Sound यहां से ट्रैवल करता हुआ इधर आगे की तरफ बढ़ने लगा। इसी को कहते हैं भाई production of sound. इसी तरीके से हमारा Sound जो है ये निर्मित हुआ है, ठीक है। अब कौन कौन से यंत्र है भाई, तो यहां जो लिखे इसके अलावे बहुत सारे यंत्र हैं। जैसे कुछ एग्जांपल के लिए ट्यूनिंग फ्रॉक और स्पीकर्स रखे हुए हैं। ट्यूनिंग फ्रॉक और स्पीकर के अलावा जितने भी वाद्य यंत्र है भाई, ढोलक हो गया, तबला हो गया, गिटार हो गया, जितने भी प्लेइंग इंस्ट्रूमेंट है सब में सब ध्वनि प्रोड्यूस कर रही है भाई। इवन बांसुरी भी, वो भी तो फ्लूइड भाई उसके जरिए भी तो आप एयर पास कर रहे हैं, उससे भी तो हो रहा है। तो ध्वनि प्रोड्यूस करने के लिए सिर्फ रगड़ना, खुरचना या फिर किसी चीज को पीटना ही नहीं है। एक चीज ये भी ध्यान रखेंगे, किसी चीज से हवा पास करते हैं वो भी ध्वनि प्रोड्यूस करता है। जैसे हम अपने आप को ही ले लें, हम अल्टीमेटली क्या करें भाई, हम सांस अंदर भरते हैं और उसी सांस को बाहर निकाल रहे होते हैं। जब हम बाहर निकाल रहे होते हैं तब हमारा वोकल कॉर्ड उसके अंदर मॉड्यूलेशन करता है। जैसे बांसुरी में कैसा ऐसा मॉड्यूलेशन करते हैं उसके खाली जगहों पे, वैसे ही हमारा वोकल कॉर्ड उसमें मॉड्यूलेशन करता है और हम जो कुछ भी बोल पाते हैं, बोलने का सीधा तात्पर्य है कि अंदर की हवा बाहर आती है, बाहर आते समय उसमें होता है मॉड्यूलेशन, उसी मॉड्यूलेशन के कारण हम कोई भी ध्वनि प्रोड्यूस कर पाते हैं, या यूं कहूं मैं कोई चीज बोल पाता हूं। ठीक, चलिए, तो मतलब बहुत सारे ऐसे यंत्र हैं जिससे ध्वनि प्रोड्यूस होती है। आगे हम बात करते हैं कि आखिर ये कंपन होगा क्या, जो वाइब्रेशन जिसकी हम बात करें कि ध्वनि एक तरीके का वाइब्रेशन है, इसका मतलब क्या है? तो ये किसी वस्तु का एक नियत बिंदु के सापेक्ष तेजी से इधर उधर गति करना कंपन कहलाता है। सीधी बात ना, जो मैंने अभी आपको एग्जांपल लिया था वो रॉड वाला कि पिलर्स के जो छड़ छतों पे छूट जाते हैं, हम ऐसा पकड़ के छोड़ते हैं तो बहुत देर तक ऐसा ऐसा कंपन करता है, हिलते रहता है। इसी चीज को कहते हैं भाई क्या, इसी चीज को कहते हैं कंपन। जब किसी एक मध्य बिंदु के अलोंग, ये जैसे एक मध्य बिंदु हो गया या मध्य लाइन हो गई, इसके अलोंग इधर कभी गति कर रहा है, कभी इधर, कभी इधर, कभी इधर, ये बार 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 दोलन कर रहा है ऐसा, इसी चीज को हम क्या कहते हैं भाई, कंपन, वाइब्रेशन। ठीक है, जैसे एक चीज और है इसमें आपके समझने के लिए बहुत ही अच्छी सी चीज है, जैसे हम ओम का उच्चारण करते हैं तो उस समय अगर हम थोड़ा सा थोड़ा सा ही अपने मुंह को बंद करते हैं और म का उच्चारण करते हैं तो ऐसा लगता है ये पूरे दोनों होंठ जो है ना वापस वैसा ऐसा वाइब्रेट हो रहे, चिपक रहे हैं, कभी खुल रहे कभी चिपक रहे। ये कब होता है भाई? ये तब होता है जब थोड़े से खुली हो और ऐसा म का उच्चारण कीजिए। आप जिस भी चीज का उच्चारण करेंगे उसके अकॉर्डिंगली आप पाएंगे कि आप वाइब्रेशन कर रहे हैं, है ना। तो जैसे आप बिल्कुल करके देख सकते हैं ऐसा करके, तो भाई वाइब्रेशंस आ रहे हैं, आपको महसूस होगा ये वाइब्रेशन। चलिए, ये सबसे बेहतर एग्जांपल है हमारे पास में, जिसके जरिए आप इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं, इजीली समझ सकते हैं कि भाई ये वाइब्रेशन है क्या। आगे बढ़ते हैं हम जरा और डिस्कस करते हैं इसमें कि ध्वनि का संचरण कैसे होगा, आखिर ये ध्वनि एक जगह से दूसरी जगह चलेगी कैसे। जब ध्वनि को, चूंकि ये एक ऊर्जा का रूप है और इस ऊर्जा को एक जगह से दूसरी जगह तक जब मुझे चलाना है तो इसको चलाएंगे किस प्रकार से, किस तरीके से ध्वनि एक जगह से दूसरी जगह चलेगी भाई। तो ध्वनि को जब चलाना होता है तो चलाने के लिए हमारे पास चाहिए होगा मीडियम। बिना माध्यम के ध्वनि संचरण संभव नहीं है।
Sound को अगर ट्रैवल कराना है मीडियम चाहिए, क्यों? क्योंकि जो अभी हम बात करते स्टक करने का, ये देखिए यहां पे जैसे स्टक किया, ये माध्यम के कण फाइनली देखिए अपनी जगह पे रह जाएगा। मैं एक कण को मार्क करता हूं, आप स्वयं देखिएगा। इस कण को मैंने मार्क कर दिया, ये देखिए आगे बढ़ा वापस उसी जगह पे, आगे बढ़ा और वापस अपनी जगह पे, मतलब वो माध्यम का कण कहीं नहीं गया। अब आप ये ड्रम को चार बार पांच बार पीटिए, जैसे मैंने पीटा इसमें विक्षोभ उत्पन्न हुआ, ये वाइब्रेशन आगे गई, फिर पीटा फिर वाइब्रेशन हुई, फिर आगे गई, ये वाइब्रेशन आगे की तरफ जा रही है। तब हो ये रहा है कि ये जो है ध्वनि या तरंगों के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। अब बारी आती है तरंग क्या है, तो तरंग को थोड़ा सा समझते हैं हम, इसके बाद हम इन टॉपिक्स पे आएंगे। तो तरंग जो होता है ये जब कभी कोई भी पिंड अपने रास्ते को बार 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 दोहराने शुरू कर देगी तो इसी को हम कहते हैं तरंगीय गति। कैसे, जरा देखिए, यहां पे ये ऐसा चला, ये वापस यहां आ गया, मतलब ये जहां से चले थे वहीं वापस आ गए। अब एक नया और वेव बनाता हूं मैं जो कि इसका रिपीटेशन आपको महसूस कराएगा। ये चला और वापस आया, ठीक, एक और बार मैं बना लेता हूं, ये चला और वापस आया। अर्थात अगर यहां पे देखेंगे तो ये क्या हो रहा है भाई, जो वेव यहां से यहां तक मुझे मिली थी यही same to same path, same to same रास्ता यहां तक मिल रहा है। तो जब कभी कोई पिंड इस तरीके से गति करता है तो इसी चीज को हम कहते हैं क्या भाई, वेव, तरंगीय गति। ये रिपीटेशन है ना, ये जो ब्लू दिख रहा है वही सेम चीज पर्पल में दिख रहा है। बाद में अगर अपन और बनाए तो और अपन बना लेते हैं, ये भाई ब्लैक से वही चीज दिख रही है रिपीटेशन, और चलेगा फिर से ऐसी रिपीटेशन आती जाएगी। तो इसी चीज को हम कहते हैं तरंग, इसी चीज को कहते हैं वेव। जैसे कि इनिशियली अभी हम लोगों ने एक पॉइंट डिस्कस किया कि जब पानी के अंदर हम ऐसा पत्थर डिप करते हैं तो डिट्टो सेम तरीके की लहर बनती है भाई। पानी के कण अपनी जगह पे ऊपर होते हैं फिर नीचे बैठ जाते हैं, फिर ऊपर होते हैं फिर नीचे बैठ जाते हैं, इसी कारण इस तरीके से उसमें लहरें उत्पन्न होती हैं। उन्हीं लहरों को, उन्हीं को हम कहते हैं क्या भाई, तरंग। ठीक है, अब बात यह है कि इन ऊर्जा को ले जाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे जब हमने एनर्जी ट्रांसफर की बात की तो हमारे पास दो तरीके आते हैं। एक तो ये कि हम उस ऊर्जा को खुद ही लेकर के जाएं, मतलब द्रव्यमान को दे दीजिए वो खुद ही ले जाएगा, ठीक है, जैसे रेडिएशन में होता है। लेकिन दूसरा तरीका यह होता है कि भाई बीच में कोई माध्यम हो वो कन्वे करे। कैसा? तो एक सिंपल सी बात समझेंगे, हमारे पास एनर्जी ट्रांसफर करने के दो तरीके।
पहला तरीका यह मैं कह रहा हूं कि जैसे आपके स्कूल की लाइब्रेरी से आपके मेन गेट तक बुक्स ले जाने, तो आपने क्या किया था भाई, आपने किया कि आपके क्लास के सभी बच्चे लाइन से खड़े हो गए और उन्होंने क्या किया भाई, एक ने लाइब्रेरी से बुक दूसरे को पास करी, दूसरे ने तीसरे को, तीसरे ने चौथे को, चौथे ने पांचवे को, और ये बुक मेन गेट तक पहुंच गई। कुछ इस प्रकार, एक व्यक्ति यहां खड़ा हो गया, दूसरा व्यक्ति ये खड़ा हो गया, तीसरा यहां खड़ा हो गया, इसी प्रकार से चौथा इधर खड़ा हो गया, ऐसे ही चलते गए। तो मतलब जो फर्स्ट के पास में जो भी बुक आई, इस बुक को इसने इसको ट्रांसफर किया, इसने इसको ट्रांसफर किया, इसने इसको ट्रांसफर किया, इसने इसको ट्रांसफर किया, ये पहुंच गया मेन गेट पे। एक तरीका और है, ये खुद भाई साहब बुक उठाएं और खुद ऐसा चलते हुए चलते हुए यहां ले आकर के बुक ड्रॉप कर दे। दूसरा भी यहां से बुक उठाए, उठाने के बाद फिर से ऐसा चलता हुआ वापस लेकर ड्रॉप कर दे। मतलब दूसरे मेथड में दिख रहा है कि ये जो माध्यम में जो लोग जो उपलब्ध थे, जो लेके जा रहे थे, वो स्वयं थे, उनको किसी मीडियम की जरूरत नहीं, उनको किसी लाइन की जरूरत नहीं है। ये जब ऐसा लेकर के गया इस रास्ते से, तो ये स्वयं लेकर के गया ना। लेकिन दूसरा तरीका यह है कि भाई एक दूसरे को पास करेंगे, तो पास करते समय यहां मुझे कोई मिलना चाहिए ना जिसको मैं पास करूंगा। उसी प्रकार से इसको यहां मिलना चाहिए जो जिसको पास करेगा, उसी प्रकार से इसको भी मिलना चाहिए जिसको ये पास करेगा। मतलब ये सभी आपस में क्या हो गया, ये हो गया माध्यम। इनकी यूटिलिटी क्या थी भाई, तो सिर्फ अपनी जगह पे एक से लेना और ये से दूसरे को देना, फिर इधर आकर के लेना फिर देना, मतलब अपनी जगह पे सिर्फ कंपन कर रहे हैं, चल नहीं रहे हैं, जा नहीं रहे, विस्थापित नहीं हो रहे। लेकिन ये के वाला केस जब ये चल के गया था, इसमें विस्थापन हुआ था, ठीक है ना। तो इसी के आधार पर हम समझते हैं कि ऊर्जा संचरण जो होगी वो ध्वनि के रूप में जब होगी तब ये हमारा ये वाला केस होगा कि माध्यम उपलब्ध होंगे, वो एक दूसरे को पास करेगा, ना कि वो कण खुद ही लेकर के जाएगा। जैसा कि प्रकाश ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो प्रकाश में इस तरीके से होता है कि वो कण खुद ही चल के जाता है, ये कण लिया और ये खुद ही चल करके दूसरी जगह पे पहुंचता है। इसमें हमको रेडिएशन देखने को मिलती है, विकिरण। ये जब चल करके जाएगा तो खुद ही अपनी ऊर्जा को लेकर के कैरी करके जाएगा भाई, मतलब द्रव्यमान भी इसका, ऊर्जा भी इसी के ऊपर लदी। लेकिन यहां पर क्या भाई, मुझे इस द्रव्यमानों से कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ कैरी फॉरवर्ड करने के काम में आ रहा है, बाकी मेरे किसी काम के नहीं है। मेरी ऊर्जा ट्रांसफर हुई, जो जहां का था द्रव्यमान वो वहीं के वहीं पड़ा रह जाएगा, ठीक है। तो मतलब समझ में आता है कि हमारे पास में एनर्जी ट्रांसफर के दो वे जो मिले थे, उनमें से हमें कौन सा वे साउंड के लिए चाहिए भाई? तो साउंड में मेरे बोलते समय क्या मेरे अंदर से कोई द्रव्यमान बाहर निकल रहा है क्या?
अगर ये द्रव्यमानों के रूप में बाहर निकलता तो ये सेम चीज आपके तक ट्रांसमिट नहीं हो सकता था, क्योंकि द्रव्यमान इलेक्ट्रिकली थोड़ी ट्रांसमिट होंगे। मासेस को मैं इलेक्ट्रिकली, इतना बड़ा मासेस को मैं इलेक्ट्रिकली आपके तक ट्रांसमिट नहीं कर सकता। यह सेम चीज समझिए ना, मैं बोल रहा हूं single, at the same time इस चीज को बहुत सारे लोग अपने अपने मोबाइल फोन, कंप्यूटर, पीसी, इन सभी लैपटॉप्स में देख सकते हैं। तो कितनी जगह यही मेरे बोले गए द्रव्यमान का खंडन हुआ होगा, संभव ही नहीं है। तो मतलब ये द्रव्यमान है ही नहीं मेरा, मैं किसको इस्तेमाल करूं? तो ऑलरेडी यहां पर वायुमंडल में वायु के कण हैं, मैं अपने माध्यम से, है ना, अपने वोकल कॉर्ड, जीभ, होंठ, दांत, इन सभी के माध्यम से मेरे अंदर से निकलने वाली हवा को मैं वाइब्रेट करा रहा हूं, और ये वाइब्रेशन किसको दे दिया? ये वायुमंडल के कणों को, और वायुमंडल के कणों ने लिया और इसको प्रेषित कर दिया। सेम तरीके की चीज आपके यहां स्पीकर ने किया। क्या किया उसने भाई? वो इसी तरीके की फ्रीक्वेंसी, इसी तरीके की वक्तव्य को उसने वहां पे अपने एंड से उसने वाइब्रेशन क्रिएट करना शुरू किया। सेम वाइब्रेशन आपके कानों तक पहुंचा तो यही सेम टू सेम वर्ड सुनाई दे रही है। जैसे जितने भी अल्फाबेट है या जितने की मैं बात करूं, मैं कह लेता हूं क, मैंने क को उच्चारण जब किया तो मैंने एक वाइब्रेशन क्रिएट किया, उसी टाइप का वाइब्रेशन कोई भी क्रिएट करे उसी के आसपास का, तो आपको यही लेटर सुनाई देगा क। ठीक है, तो चलिए आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आया है। तो हम जरा बात कर लेते हैं इन दोनों तरंगों की कि ये अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग होते क्या भाई। ये दो तरीके के तरंग हैं जहां पे हम ये समझेंगे कि माध्यम के जो कण थे जो बुक्स ट्रांसफर कर रहे थे, हमें बुक्स ट्रांसफर करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो ये जो मैंने अभी आपको बताया, ऐसे लेफ्ट टू राइट आपने ट्रांसफर करी, तो माध्यम के कणों में भी इसी प्रकार से होता है। एक तो ऐसा होता है कि माध्यम के कण और विस्थापन दोनों की जो दिशा है वो सेम हो जाए, जिधर विस्थापित हो रहे, जैसे आगे पीछे विस्थापित हो रहे हैं, माध्यम के कण आगे पीछे विस्थापित हो रहे हैं और ऊर्जा को यहां से ढो करके यहां पे ले जाकर के रख रहे हैं, मतलब कणों का विस्थापन और ऊर्जा का विस्थापन दोनों एक ही दिशा में है, एक ही लाइन में है। तो ये हो जाता है हमारा क्या भाई, इसको हम कह लेते हैं, इसको नीचे बनाता हूं मैं, इसको हम कह लेते हैं हमारा अनुदैर्ध्य तरंग, longitudinal wave. इसी तरीके से वो केचुआ चलता है, ऐसा ऐसा चलता है, फिर सिकोड़ता है, फिर चलता है, फिर सिकोड़ता है, फिर चलता है, ऐसा चलते जाता है। हम अभी जस्ट समझेंगे भी इसको। और दूसरा ये वेव है ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स का मतलब होता है ऐसा, मतलब इसके माध्यम के कण अगर देखेंगे, अगर जैसे मैं इसकी बात करूं तो अभी यहां पर है, अगला जो वेव आएगा, अगर अगला वेव मान लीजिए ऐसा आ गया, तो इस अगले वेव में इसी पॉइंट की जो लोकेशन होगी वो ये हो जाएगी। एक समय पे इस पॉइंट की लोकेशन ये होगी, एक समय पे ये होगी, ये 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 ये, मतलब ये किधर चला, ये ऊपर नीचे। यानी यहां पे देखेंगे तो माध्यम के जो कण हैं इनके चलने की दिशा ऊपर नीचे, लेकिन ये वेव किधर चल रही है, ये चल रही है वेव राइट हैंड साइड पे, मतलब ये 90 डिग्री पे है दोनों। यहां पे आपको दिख रहा है कि माध्यम के कण भी आगे पीछे और जो ऊर्जा का स्थानांतरण है वो भी आगे की तरफ हो रहा है, इसी लाइन पे हो रहा है। मतलब दो तरीके हैं, या तो जैसे कि केचुआ की चलने की बात करी थी वैसे चलेंगे, या जैसे सांप चलता है वैसे चलेंगे। सांप ऐसे ही तो चलता है, लेकिन ऐसा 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 चलने के कारण वो ऐसा तो नहीं करता है कि भाई इधर ही चला जाएगा या इधर ही चला जाएगा। फॉलो तो वो यही करता है ना, वो सीधे रास्ते पे ही तो चलेगा ना सांप आखिर। लेकिन तरीका क्या है, ऐसा जिगजैग जिगजैग ऐसा चलने का। तो मतलब हमारी ऊर्जा जो स्थानांतरित होगी तरंगों के माध्यम से, उनमें से दो तरंग आएंगे। एक समय में तरंगों के माध्यम के जो कण है वो आगे पीछे मूव करेंगे और ऊर्जा को आगे बढ़ाएंगे, और दूसरा तरीका है कि ऊर्जा बढ़ाने के लिए माध्यम के कण ऊपर नीचे मूव करेंगे। ठीक है, हमारे पास और भी अच्छे डायग्राम्स हैं जिसमें हम इस बात को और क्लियरली समझेंगे। तो चलिए हम जरा एक एक करके इन दोनों को समझते हैं। सबसे पहले हम आते हैं हमारे इस वेव के ऊपर। तो हमारे पास है पहला वेव अनुदैर्ध्य तरंग, Longitudinal wave. ये कैसे होगा, तो इसको समझने का बहुत आसान तरीका है ये सामने आपके सामने डायग्राम। आप यहां पे एक स्प्रिंग देख रहे होंगे, इस स्प्रिंग में हमने क्या किया हुआ है, यहां से एक फोर्स लगाया। ये स्प्रिंग देखिए सेम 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 बनी हुई थी, यूनिफॉर्म। ये लगाया तो ये कंप्रेस हो गया। यही कंप्रेशन देखिए अपने आगे बढ़ रहा, आगे बढ़ रहा, आगे बढ़ रहा, आगे बढ़ रहा, खत्म हो रहा है। फिर एक नया कंप्रेशन किया, वो आ रहा, वो आ रहा, आगे बढ़ गया। लेकिन माध्यम अभी भी अपनी जगह पे बिल्कुल सेम बना हुआ है। माध्यम में आप किसी भी तरीके का खिंचाव तनाव कुछ नहीं देख रहे हैं। सिर्फ कब देख रहे हैं, जब यहां से इसने बल लगाया तब तक। अभी कुछ नहीं है, अभी इन्होंने बल लगाया तो ये वही कंप्रेस हुआ, आगे बढ़ गया। अच्छा ये देखिए ये आगे बढ़ गया, लेकिन यहां वाले अपनी जगह पर शांत पड़े हुए, ये वेव आगे चल रही है लेकिन यहां वाले अपनी जगह पर शांत पड़े हुए। मतलब जहां वाइब्रेशन जाएगा, जो बल आपने एक बार प्रेषित कर दी, तो वो माध्यम में आगे की तरफ कंप्रेशन करते चले जाएंगे। अच्छा ये कंप्रेशन क्यों हो रहा है भाई, तो उसके पीछे कारण समझते हैं। जब ये दबा रहे हैं तब यहां वाले की बात करूं, इस रिंग की मैं बात करता हूं, इस रिंग की अगर मैं बात करता हूं, जब यहां से प्रेस हो रहा है तब ये रिंग को कोई फर्क नहीं पड़ता, ये अपनी जगह पे है। यहां से प्रेशर आ रहा है तब तक इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। कब पड़ेगा, जब जस्ट इसका पहले वाला अगर प्रेशर फील करेगा तभी वो अगला वाला अपने आप को प्रेशर में फील करेगा। लेकिन जब ये दोनों का प्रेशर बनेगा तो अपने आप को रिलीज भी तो करेगा, रिलीज करने के लिए आगे की तरफ बढ़ता चला जाएगा। इस कारण से ये एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो गई। इसी को हम कहते हैं भाई अनुदैर्ध्य तरंग। यही हमारा अनुदैर्ध्य तरंग।
ठीक है, अनुदैर्ध्य में आपको अभी समझ में आया कि यहां पे जो विस्थापन हो रहा है, जो विस्थापन ये हाथ जो करा रहा है, इसका विस्थापन आप अगर ध्यानपूर्वक देखेंगे तो इसका विस्थापन लेफ्ट टू राइट है। इसका जो विस्थापन हो रहा है वो इधर ही की दिशा में है, जिस दिशा में ये तरंग संचरण कर रहा है। तरंगों के संचरण की दिशा क्या है भाई? ये ये तरंग संचरण की दिशा है। और अगर यहां पे बात करता हूं, ये ये हाथ जो संचरित कर रहा है ये माध्यम के कणों की, ठीक है ना, ये कणों के विस्थापन की दिशा है। ये है कणों के विस्थापन की दिशा, मतलब कण के जो विस्थापन की दिशा होगी और जो तरंग संचरण की दिशा होगी, अगर मैं दोनों को बनाऊं तो तरंग संचरण की दिशा भी इधर ही और कणों का विस्थापन भी इधर ही, मतलब दोनों के बीच में कोई एंगल्स इस तरीके से फॉर्म नहीं हो रहे, यानी मैं कह सकता हूं जीरो डिग्री, ठीक है ना, एक ही दिशा में चलिए। आइए जरा एक बार हम इसको रीड करते हैं, जरा देखते हैं कि क्या कहना चाह रहे भाई। तो देखिए, ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती क्योंकि इन तरंगों में माध्यम के कणों का विस्थापन विक्षोभ के संचरण के दिशा के समांतर होती है। देखिए, विक्षोभ के संचरण के दिशा के समांतर है। यहां से जो विक्षोभ उत्पन्न किया था और जो तरंग उत्पन्न हुई है, तरंग संचरण हो रही है, ये दोनों सेम डायरेक्शन में हो रही है, पैरेलल हो रही है भाई। अगला पॉइंट, कण एक स्थान से दूसरे स्थान तक गति नहीं करते, लेकिन अपनी विराम अवस्था से आगे पीछे दोलन करते हैं। ये तो मैं कह रहा था, ये कण जो है ये गति नहीं कर रहे हैं, ये अपनी जगह पे है, बस आगे पीछे आगे पीछे दोलन कर रहे हैं। लेकिन वही आगे पीछे दोलन करने के कारण आपकी ऊर्जा एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गई। लाइब्रेरी से जो बुक मैं लेकर के आ रहा था, जब पूरे लोग एक लाइन में खड़े थे क्लास के, तो वो बुक एक दूसरे को ट्रांसफर होती चली गई और हमें कोई तकलीफ नहीं हुई, बुक एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो गई, ठीक है ना। बस हम क्या कर रहे थे, अपनी जगह पे ऐसा आगे पीछे आगे पीछे सब मूव कर रहे थे बस। तो मतलब ये रहा हमारा क्या longitudinal वेव। इसको समझना आसान था, ये बनेगा कैसे, किस तरीके से प्रोड्यूस होकर के बनता है, उसकी हम बात करते हैं। इसमें क्या टर्म्स आते हैं भाई, तो इसमें दो मेजर चीजें आती है, एक कहलाता है कंप्रेशन और दूसरा कहलाता है रेयरफैक्शन। कंप्रेशन का मतलब होता है भाई संपीड़न, इसका मतलब है संपीड़न। संपीड़न का मतलब कि जब दबाव वाला क्षेत्र, संपीड़न का मतलब क्या, उच्च दबाव वाला क्षेत्र। और रेयरफैक्शन का मतलब होता है हमारा विरलन, विरलन का मतलब होता है निम्न दबाव का क्षेत्र।
जैसे कि आपको यह दिख रहा है ट्यूनिंग फ्रॉक, ये लैब में उपलब्ध होता है जनरली। इसको ऐसा स्टक किया जाता है किसी के ऊपर तो ये वाइब्रेट होने लगते हैं। अब ये वाइब्रेट होता है तो क्या करता है भाई, यहां पे देखिए आप माध्यम के कण बिल्कुल पास पास में ऐसे ऐसे देखिए, यहां पे जो कण है यहां पे इसको पता ही नहीं है कि यहां वाले के पास में कोई ऊर्जा आ गई, तो ये क्या कहता है भाई, ये अपने अगले वाले के पास जाता है, इस अगले वाले तक अपनी ऊर्जा ट्रांसफर करता है, ये अगले को करेगा, ये और आगे करेगा, ये और आगे करेगा, यहां तक पहुंचेंगे। इनको पता ही नहीं है अगले वाले को कि भाई पीछे से ऊर्जा आ रही है, तो ये कंप्रेस हो गए। आप इस चीज को समझने के लिए सिंपली ऐसा समझ सकते हैं, जनरली हम ऐसे लाइन में खड़े हैं एक दूसरे के पीछे, अब पीछे से किसी ने धक्का दे दिया तो भाई मेरे तक जब तक वो फोर्स नहीं है मैं तो खड़ा हूं, लेकिन पीछे वाले पूरे एक दूसरे के ऊपर गिरना शुरू हो चुके हैं। मेरे पास भी आएगा तो मेरे ऊपर भी पीछे से धक्का आएगा, मैं आगे की तरफ ऐसे झुकूंगा, मैं क्या करूंगा अपने बचाव में आगे वाले को धक्का दे दूंगा, मतलब पीछे जो फोर्स आई वो आगे तक पहुंच गई। ठीक इसी प्रकार जैसे कि साइकिल स्टैंड में क्या होती है भाई, साइकिलें ऐसे खड़ी होती हैं, किसी ने एक साइड से एक साइकिल को धक्का दे दिया, अब क्या होता है भाई, फोर्स तो एक साइड पे दिया उसने, लेकिन उसका फोर्स दूसरे एंड तक पहुंच जाता है, एक दूसरे के ऊपर साइकिलें गिरती जाती हैं, वो फोर्स दूसरे एंड तक पहुंच जाता है भाई। ठीक उसी प्रकार से हम यहां पर भी इन माध्यम के कणों के साथ में भी कर रहे हैं। तो देखिए यहां पर हो यही रहा है ना, ये जो माध्यम के कण है यहां तक वाले अपने शांति में पड़े हुए भाई, आखिरी में स्टैंड में जो साइकिल खड़ी थी इधर से साइकिल गिरता है उसको क्या फर्क पड़ता है, जब तक कि उसका प्रीसीडिंग जस्ट उसके पहले वाली साइकिल तक फोर्स नहीं आ जाती तब तक लास्ट साइकिल को कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पर भी सेम चीज चल रहा है, जब तक ये लास्ट वाले ये ऐसे दबाते दबाते नहीं गए तो यहां तक तो ये आया। अब भाई ये क्या होगा, बहुत सारी एनर्जी ऐसे हो रखी है, अब ये अचानक से क्या करेगा, अपने आप को फैलाएगा, बोले भाई नहीं यार इतना ज्यादा मैं कंडेंस, इतना मैं कंप्रेस, इतना मैं संपीड़ित नहीं रह सकता, तो ये क्या किया अपने आप को खुला छोड़ दिया। तो खुला क्या अचानक से होगा? नहीं, आप लाइन देखिए, ये धीरे धीरे इसका घनत्व तो कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, यहां तक आते आते इसका घनत्व तो बहुत ज्यादा कम हो गया, मतलब बहुत दूर दूर हो गए कण, माध्यम के कण बहुत दूर दूर हो गए। फिर अब क्या होगा भाई, अब एनर्जी कम होने लगी, फिर से ये वापस से कंप्रेस होने शुरू हो जाएंगे। फिर से कंप्रेस होते होते देखिए अब डेंसिटी बढ़ रही है, बढ़ रही है, मैक्सिमम हो गई, फिर इसके बाद धीरे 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 मिनिमम हुई, फिर मिनिमम हो गई। मतलब एक बार संपीड़ित होगी, एक बार विरलन होगा, संपीड़न विरलन। केचुआ मैंने इसीलिए तो बोला था वो अपनी बॉडी को सिर्फ समझने के लिए भाई, बिल्कुल इस पे अप्लाई नहीं करेंगे, उसको एग्जैक्टली अप्लाई नहीं होता, लेकिन समझ में आ जाता है। वो क्या कहता है, अपनी बॉडी को ऐसा पहले संकुचित करता है, फिर ये आगे बढ़ता है, फिर ऐसा संकुचित करता है, फिर ये आगे बढ़ता है। मतलब वो क्या कर रहा है भाई, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, अपनी बॉडी को ऐसा क्या कर रहा है, कंप्रेस किया, संपीड़ित, विरलन, फैला दिया, आगे बढ़ गया, फिर ऐसा किया, फिर आगे बढ़ा। तो केचुआ इसी प्रकार से चलते रहता। और भी कई कीड़े हैं जो इस तरीके से चलते हैं। तो इन लोगों द्वारा किया क्या जा रहा है भाई? संकुचन और विरलन, संकुचन और विरलन, मतलब इस तरीके से एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफर कर ली जाती है। तो ऐसे ही साउंड भी जब चलता है तो साउंड के भी चलने का यही तरीका होता है, वो कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के रूप में एक जगह से दूसरी जगह तक गमन कर जाता है, चल जाता है। अब एक मजेदार सी बात, बड़े इंटरेस्टिंग सा है, बहुत मजा भी आएगा, और आपको मजा इसलिए भी आएगा क्योंकि थोड़ा सा अच्छा वाला है। कैसा भाई? डीजे। डीजे क्या होता है भाई? तो जो बहुत तेज साउंड, जो शादी ब्याह कोई भी और भी कार्यक्रमों में जो बजाते हैं खूब तेज तेज साउंड, यार ढम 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 ढम, होता क्या है उसमें? तो इसमें आप समझिए ना, पूरा माहौल शांत है, वो आता है और एक बीट बजाता है, ये ढम, फिर पूरा माहौल शांत है, फिर आता है फिर एक बीट बजाता है, ये ढम। हो क्या रहा है? हो सिर्फ ये रहा है, माध्यम के कण अपनी जगह पे चुपचाप ऐसे खड़े हैं, अपनी जगह पे माध्यम कण है, वायु में पूरे कण अपनी अपनी जगह पे, रिश्तेदार भी सब अपनी जगह पे है। हो क्या रहा है भाई? अचानक से उधर से एक बार ढम बजती है, तो क्या होता है भाई? जो वायु के कण थे अचानक से वहां पे आपने झटके से सबको एनर्जी दे दी। किसको? जो स्पीकर के पास में थे। अब भाई बहुत सारी एनर्जी आ गई, वो क्या करेंगे? कण लेकर के बढ़ जाते हैं आगे। जब आगे बढ़ते हैं तो हमारे साइड से गुजरते हैं, हमारे कानों से होकर भी गुजरते हैं, हमारे रिश्तेदारों के भी कानों से गुजरते हैं। फिर वो कहते हैं भैया नाच लेते हैं यार थोड़ा बहुत, तो फिर नाचने चले जाते हैं वो। खैर नाचने का मुद्दा अलग, लेकिन मैं इसमें आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं उस वाइब्रेशन को, वो जो संपीड़न और विरलन हो रहा है उसको, जो बीट जितने बजते हैं, ये ढम, फिर थोड़ी देर बाद फिर ढम, चाहे वो ढोल वाला हो या फिर वो डीजे वाला, उसमें यही तो होता है। आप अगर फ्लोर्स पे खड़े होते हैं जिस समय शादी ब्याह की स्पेशली बात कर लें तो उस समय आप देखेंगे इतना तेज साउंड होता है, ऐसा लगता है जैसे पैरों में अपने आप ऐसा कंपन आ रहा है। आप डांस करो या नहीं करो, पैर कंपन करने लग जाते हैं, इतना ज्यादा वाइब्रेशन होता है। वो कर क्या रहे हैं? माध्यम के कण अपनी जगह पे है, मतलब वो विरलन अवस्था में, आपने उसको संपीड़ित किया, एनर्जी आ गया, एनर्जी रिलीज करने आगे जाएगा तो फिर से विरलन, फिर आगे एनर्जी कंप्रेस होगी तो फिर से कंप्रेशन, तो कंप्रेशन रेयरफैक्शन कंप्रेशन रेयरफैक्शन करते हुए ऐसे एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफर हो जाती है भाई। तो मतलब संपीड़न क्या होता है भाई? जब कोई कंपमान वस्तु आगे की ओर कंपन करती है तो इस प्रकार एक उच्च दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है जिसको संपीड़न कहते हैं। ये जो हमने अभी बात करी थी, जो हमने यहां पे डिस्कशन किया था, यह संपीड़न, ये अल्टीमेटली क्या है भाई? तो इसके बारे में बात कर लेते हैं, यह उच्च दाब है। यहां पे प्रेशर कैसा होगा? उच्च। और इसी उच्च दाब को रिलीज करने के लिए, फ्री करने के लिए वो क्या करता है भाई? विरलन। तो ये क्या हो जाता है? ये निम्न दाब का क्षेत्र हो जाता है।
ये जो क्षेत्र है ये कैसा हो जाएगा, ये निम्न दाब का, मतलब एक उच्च दाब फिर निम्न दाब फिर उच्च दाब फिर निम्न दाब, इस तरीके से चलता रहता, ठीक है। मतलब ये हो गया हमारा संपीड़न अर्थात उच्च दाब का क्षेत्र। उसका विपरीत अगर हम बात करते हैं, सेम उसके विपरीत, तो यहां पे हमको देखने को मिलता है विरलन। विरलन में क्या होता है भाई, जब कोई कंपमान वस्तु पीछे की ओर कंपन करती है तो इस प्रकार का एक निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है जिसे विरलन कहते हैं। जब ये आगे की तरफ, ये यहां पे कण ही के ही है, ये आगे से आकर के इसको कंप्रेस किया, कंप्रेशन, अब ये दोनों तरफ खुल गया तो ये क्या हो गया, विरलन। विरलन मतलब निम्न दाब, संपीड़न मतलब उच्च दाब। बस इतनी सी बात याद रखें। जहां पर माध्यम के कणों के बीच में हाई प्रेशर आएगा दैट इज संपीड़न, कंप्रेशन, और जहां पर निम्न दाब आएगा, लो प्रेशर आएगा, दैट इज रेयरफैक्शन। ठीक है, आगे बढ़ता हूं मैं, आगे डिस्कस करते हैं थोड़ा सा इन दोनों के बीच में डिफरेंस को देख लेते हैं। तो भाई इन दोनों में डिफरेंस सबसे कॉमन सा तो यही है कि यह तब बनता है जब कोई वस्तु आगे की ओर गति करे, और यह तब बनता है जब कोई वस्तु पीछे की तरफ। अब वस्तु मतलब क्या, माध्यम के कण। वस्तु से क्या तात्पर्य है भाई, माध्यम के कणों से तात्पर्य है, क्योंकि वाइब्रेशन हो रहा है यहां पे। अब संपीड़न एक उच्च दाब है और विरलन एक निम्न दाब का क्षेत्र होता है। ये लोअर प्रेशर है और वो हायर प्रेशर है, ये है वो हायर प्रेशर, ये है वो लोअर प्रेशर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम जरा और समझते हैं अब जरा हम अनुप्रस्थ तरंगों को। हमने अनुदैर्ध्य को तो देखा, ये आगे पीछे आगे पीछे करके चल रही है। वेव दो ही तरीके से, या तो ऐसा आगे पीछे ऐसे कंप्रेस रेयरफैक्शन, या फिर कैसा भाई ऐसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ये देखिए चल रहा है। अब इसमें मैं इस जो रेड कलर का डॉट है उसमें बड़ा इंटरेस्ट है मुझे। मैं एक काम करता हूं, मैं मार्क कर देता हूं इसको एक मोटी लाइन से। आप देखेंगे ये रेड कलर वाला ढक गया उस लाइन के अंदर, वो दिखेगा नहीं। चलिए हम एक सीधी लाइन बनाएंगे, ये आ जाए भाई बीच में, ये आ गया। एक ये सीधी लाइन बनाता हूं मैं। अब आप देखिए इसी लाइन पे वो रेड वाला डॉट जो है नीचे और इसी लाइन पे ऊपर जा रहा है। मतलब वो रेड डॉट बनाने का एक सिंपल सा तरीका ये था कि माध्यम का एक वो कण था, उस कण को आप ध्यानपूर्वक देखिए, ये ऊपर गया और नीचे आया बस। लेकिन ये वेव को देखिए, आपको ये वेव लगेगी कि ये आगे बढ़ रही है कुछ। आप यहां पे रहिए, ये देखिए ये लग रहा है ये ये आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है, ये आ गया, ये इसी के साथ बढ़ रहा हूं मैं, ये मैं इसी के टॉप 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 को चूज किया मैंने, ये देखिए आगे बढ़ रहा है। मतलब मुझे देखने में क्या लग रहा है कि ये वेव जो है ये आगे बढ़ रही है, लेकिन इसके माध्यम के कण, ये कौन है भाई, ये हो गया हमारा वेव, ठीक है ना। मतलब ये हमारी जो ऊर्जा है वो संचरित हो रही है, ये हमारी ऊर्जा संचरण है इधर, और ये जो है ये माध्यम का कण है।
माध्यम का कण। अब आप यहां से ध्यानपूर्वक देख पा रहे होंगे कि जो माध्यम का कण है वो ऊपर नीचे चल रहा है और जो तरंग संचरण है वो इधर चल रही है। मतलब ये हो गया मेरा तरंग संचरण, जबकि ये ऊपर नीचे हो गया मेरा क्या, ये हो गया मेरा माध्यम का कण। अर्थात मुझे एक बात समझ में आई कि जो यह अनुप्रस्थ तरंग है, यह अनुप्रस्थ तरंग वो क्या था भाई, जो आगे पीछे कंपन कर रहा था वो कौन सा था भाई, वो अनुदैर्ध्य था। ठीक है, जब अनुदैर्ध्य तरंग की हमने बात करी थी तो वहां पे हमने longitudinal waves की जब हमने बात करी तो हमने समझा कि longitudinal waves में दोनों पैरेलल चल रही थी, माध्यम के कण भी इधर ही थे, तरंग संचरण की दिशा भी इधर ही थी, माध्यम के कण आगे पीछे, तरंग संचरण की दिशा, ये दोनों पैरेलल है। लेकिन ये ये परपेंडिकुलर है, ये कौन सा है भाई, ये longitudinal है, ये longitudinal वेव है और ये हमारा ट्रांसवर्सल वेव की डायरेक्शन है। तो मेन तो ये हो गया डिफरेंस इन दोनों के बीच में। थोड़ा समझ लेते हैं कि ये इंडिविजुअली क्या है। तो समझिए, इन तरंगों से माध्यम के कण गति की दिशा के लंबवत गति करते हैं। माध्यम के कण तरंगों की जो दिशा है उसके लंबवत गति कर रहे हैं, ऊपर नीचे गति कर रहे हैं। इन तरंगों में शीर्ष और गर्त बनते हैं। ये जो तरंग बना है इसमें क्या बन रहा है भाई, एक शीर्ष और एक गर्त। मैं थोड़ा सा ड्रॉ कर देता हूं, ये कुछ इस प्रकार चल रहा है। ये हो गया क्या भाई, इसको कहते हैं हम शीर्ष, और ये जो नीचे टर्म आ रही है इसको हम कहते हैं गर्त। ठीक है, यहां शीर्ष और गर्त बनते हैं। अच्छा, एक और मजेदार बात, इससे रिलेटेड बहुत सारे कॉमन टॉपिक्स हैं। जैसे यहां पे मुझे देखने को मिलेगा इन शीर्ष और गर्त के बीच की डिस्टेंस को क्या कहते हैं भाई, तो उसको तरंगदैर्ध्य कहते हैं। यहां से इसकी जो हाइट है इसको हम कहते हैं भाई, इसका आयाम कहते हैं, इसका एम्पलीट्यूड कहते हैं। एक सेकेंड में ये कितनी बार मूव कर रही है, कितनी बार कंप्लीट साइकिल बना रही है, उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। ठीक है, आवृत्ति कहते हैं। एक कंप्लीट यहां से यहां तक चल के यहां तक आने में जो टाइम लगता है उसको टाइम पीरियड कहते हैं। इसके बारे में हम विस्तृत रूप से एक पार्ट में डिस्कस करेंगे। अभी के लिए हम सिर्फ वेव संचरण की बात करें, इसके इंटर इसके अंदर उपलब्ध चीजों की डिस्कशन हम सेपरेटली अलग से करेंगे भाई। चलिए अभी आते हैं इस मुद्दे पे। तो हमें समझ में आता है कि तरंग संचरण जो यहां पर होना है वो तरंग संचरण यहां पे देखने को मिल रहा है कि माध्यम के कण के लंबवत है। जब माध्यम के कण के लंबवत होगा तो यह अनुप्रस्थ है, और जब माध्यम के कण के समांतर होगा तो वो अनुदैर्ध्य होगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम और इन दोनों के बीच में एक डिफरेंस कर लेते हैं। यहां पे हम ये भी करते हैं इसी चीज का, ये देखिए ये एक कण है, ये रेड कलर वाला आपको दिख रहा होगा, ये एक इक्विलिब्रियम लाइन है। इक्विलिब्रियम मतलब साम्यावस्था, एक बीच की अवस्था। जैसे यहां पे ये रेड वाला डॉट आपको दिखाया कि ये ऊपर नीचे यहीं पे गति कर रहा है, देखिए ये रेड वाला जो डॉट है इसी पे गति कर रहा है, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे यहीं पे गति कर रहा है। ठीक उसी प्रकार से आप अगर इसको देखेंगे यहां पे, तो ये एक मिडिल लाइन है और यहां पे रेड वाली लाइन देखिए यहीं पे आगे पीछे आगे पीछे, कब आगे पीछे जाना बहुत अच्छे से समझ सकते। देखिए ये इधर से एक आ रहा है संगठित एक संपीड़न, ये इसको धका करके लेकर के गया यहां पे, यहां जाने के बाद ये अपनी जगह आ गया और ये संपीड़न आगे बढ़ गया और यहां क्या हो गया, यहां विरलन हो गया। ये संपीड़ित वाला आ रहा है और अपने अगले वाले को धकाते जा रहा है, धकाते जा रहा है। तो जब ये धका रहा है तो इसके पीछे वाले तो अपनी जगह आएंगे ना। मेरे पीछे से मैं लाइन में खड़ा हूं, मेरे पीछे से उसने धक्का दिया, मैंने आगे वाले को धक्का दिया और मैं वापस अपनी जगह पर आ गया। फिर एक लहर आ गई, फिर मैं आगे वाले को धक्का दूंगा, फिर अपनी जगह पे। तो ये दोनों चीजों में चल रही है, ये बेस्ट डिफरेंस है यहां पे लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स वेव के बीच में, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंग के बीच में। तो क्या होता है भाई, तो अनुप्रस्थ तरंग का मतलब है कि इन तरंगों से माध्यम के कण गति के दिशा के लंबवत गति करते हैं, और अनुदैर्ध्य में हम देख रहे हैं कि इन तरंगों के माध्यम के कण गति के दिशा के अनुदिश गति कर रहे हैं। इस रेड लाइन की गति देखिए, ये आगे पीछे है और ये वेव संचरण भी इधर ही हो रहा है, इसको हटा देते हैं, वेव संचरण भी इधर ही हो रहा है, लेकिन यहां पे इसकी गति इधर है और वेव संचरण लंबवत दिशा में हो रही है। अच्छा, इन तरंगों के शीर्ष और गर्त बनते हैं। यहां पे देखिए क्या बन रहा है, शीर्ष और गर्त। ये यहां से यहां तक मैं मार्क करूं तो ये शीर्ष है। अब चूंकि ये वेव बढ़ रही है तो मैं नीचे बनाता हूं, ये ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों शीर्ष हैं, और यहां पे अगर इन दोनों की बात करें तो ये गर्त है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। इन तरंगों में संपीड़न और विरलन, यहां पे क्या हो रहा है भाई, यहां पे ये जो है ये ये संपीड़न है, ये जो चल रहा है संपीड़न है, और ये बाकी ये सब क्या है, ये विरलन है। जहां पे माध्यम के कण बिल्कुल पास पास आ गए, उच्च दाब वाले वो संपीड़न थे, और जहां पे दूर दूर है वो सब विरलन है। उदाहरण देख लीजिए, तो प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ है और ध्वनि तरंग की अगर हम बात करते हैं तो ये अनुदैर्ध्य। इस तरीके से जो, जो चलता है भाई वो प्रकाश तरंग है, और हम इस longitudinal वेव का एक इक्विवेलेंट बना सकते हैं। जो यहां पे वेव चल रही है अनुदैर्ध्य, उसका एक स्कीमेटिक हम बना सकते हैं अनुप्रस्थ में भी, ठीक है ना। इसका रूपांतरण ऐसा कर सकते हैं ज्योमेट्रिकली दर्शाने के लिए। चलिए, तो हमने यहां तक में इन दोनों वेव्स के बीच में अंतर भी देख लिया, इंडिविजुअली इन सभी टॉपिक्स को समझ भी लिया कि ध्वनि आखिर क्या है। तो ध्वनि एक तरीके का विक्षोभ है, एक तरीके का कंपन है, जो माध्यम में कभी भी विक्षोभ उत्पन्न करने से कंपन जो उत्पन्न होती है उसके कारण एक जगह से दूसरी जगह तक संचरित होती है, जो ऊर्जा का ही एक रूपांतरण है। और संचरण में हमारे पास दो तरीके थे, एक अनुप्रस्थ तरंग के माध्यम से और एक अनुदैर्ध्य तरंग के माध्यम से। तरंग मतलब था कि जो अपने रास्ते को बार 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 रिपीट करे, एक ऐसा ऊपर नीचे चल रहा था और एक ऐसा कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन के रूप में चल रहा था। हमने इनके बीच में डिफरेंसेस भी देख लिए।
ऊर्जा संरक्षण, संर, एक जगह से दूसरी जगह ऊर्जा का भेजना भी हमने देख लिया, ऊर्जा का संचरण भी हमने देख लिया भाई। तो अब बाकी कोर्स कंटेंट के लिए क्या करेंगे, तो आपको करना है आपके सर्च बॉक्स में magnet brains dot com search, आपके सामने कुछ इस तरीके से एक पेज ओपन होता है जहां पर आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे कि आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो, सीबीएसई हिंदी मीडियम से हो, स्पोकन इंग्लिश सीखना चाहते हो, एनटीएसई या ओलंपियाड के प्रिपरेशन कर रहे हो, सीयूईटी की प्रिपरेशन कर रहे हो, IIT JEE, NEET, CAIIB, JAIIB के प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप बस टैप कीजिए, आपके सभी course content easily systematic order में मिल जाते हैं। जैसे कि आप सीबीएसई हिंदी मीडियम से आपने टैप किया, आपकी क्लासेस ओपन हो गई, आपने अपने क्लास को टैप किया, आपके सभी सब्जेक्ट्स ओपन हो जाते हैं। आप अपने सब्जेक्ट को वॉच now पे क्लिक कीजिए, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड सभी चैप्टर्स ओपन हो जाते हैं, जहां पर एक ही चैप्टर के फोल्डर के अंदर उस चैप्टर से रिलेटेड उसके concept videos, one shot revision video, NCERT solution, NCERT exercise questions, MCQs, previous year questions, most important questions और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाता है भाई। जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं, कुछ इस प्रकार से आपका वीडियो प्ले हो जाता है, जिसको कहीं पर भी आप पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात भाई, यहीं से नेक्स्ट वीडियो करके आप अपने अगले वीडियो पर जा सकते हैं, मतलब भटकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि Magnet Brains Hindi लेकर के आया है free education from class six to twelfth, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में कुछ और टॉपिक्स के साथ। Thanks for watching.